नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है technicalsarthi चैनल में। दोस्तों, यदि आप लोग नहीं जानते तो मैं आप लोगों को बता दूं कि भारत सरकार ने आयुष्मान health card बनाने के लिए एक नया पोर्टल लॉन्च कर दिया है। इस पोर्टल के माध्यम से आप आयुष्मान हेल्थ योजना का अपना health card अब घर बैठे बना सकते हैं और अपने कार्ड की केवाईसी खुद से ही कर सकते हैं। आयुष्मान health card में परिवार के जो सदस्य छूट गए थे उनका नाम भी जोड़ सकते हैं। इसके अलावा आप अपने आयुष्मान health card को खुद से ही डाउनलोड भी कर सकते हैं। आज के इस video में मैं आप लोगों को इसी पोर्टल के बारे में बताऊंगा कि आप कैसे इस पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, साथ ही आप कैसे अपना health card भी डाउनलोड कर सकते हैं।
यह Ayushman bharat yojana का नया पोर्टल है जो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। इस पोर्टल का लिंक मैं आप सभी के लिए video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जहां से आप डायरेक्टली इस पोर्टल पर आ सकते हैं। वैसे इसका यूआरएल है Setu dot P M J A Y dot G O V dot in. इस पोर्टल से आप खुद से ही अपना रजिस्ट्रेशन करके अपना आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं, अपने फैमिली के नेम को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे आयुष्मान भारत में अपना नाम जोड़ना और कार्ड बनाना अब और भी आसान। पाँच लाख का मुफ्त उपचार प्रति वर्ष प्रति परिवार। देश के किसी भी सूचीबद्ध सरकारी या प्राइवेट अस्पताल में इलाज, परिवार के सदस्यों की संख्या और कोई उम्र पर कोई सीमा नहीं। Ayushman bharat yojana में ये जो अपडेट है वो अब तक का सबसे बड़ा अपडेट है। अभी तक कार्ड को बनाने के लिए लोगों को काफ़ी लंबी लाइन लगानी पड़ती थी। ये जो चीज़ है गवर्नमेंट पहले से ही सोच रही थी, लेकिन जब भी हुआ देर से हुआ, लेकिन दुरुस्त हुआ। यहाँ पर जिन लोगों के कार्ड नहीं बन पाए थे अब उन सभी लोगों के भी कार्ड बन पाएंगे। इस पोर्टल को किस तरीके से यूज़ करना है यह भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन योरसेल्फ और सर्च बेनिफिशरी का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद do you KYC and wait for approval, यहाँ पर आपको अपना केवाईसी का ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पर डाउनलोड योर आयुष्मान कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर हमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना है। इसके लिए हमें रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर, उसके बाद यहाँ पर हमें अपना आधार कार्ड नंबर लिख देना है। उसके बाद हमें सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और आधार नंबर लिखने के बाद सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद आप देख पाएंगे कि यहाँ पर हमारे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी भेज दिया गया है। यहाँ पर हम ओटीपी एंटर कर देंगे। यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा E K Y C has been verified successfully. इसके बाद हमें ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपनी पर्सनल डिटेल्स देख सकते हैं। यहाँ पर मैं ईमेल आईडी फिल नहीं है तो यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी एंटर कर दूंगा। यहाँ पर ईमेल आईडी एंटर करने के बाद हमें नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आप कम्युनिकेशन एड्रेस डिटेल्स देख सकते हैं। यदि यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड वाला एड्रेस ही फिल करना है तो यहाँ पर हमें चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। जो भी हमारे आधार कार्ड में एड्रेस होगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर हमें बी I S to select कर लेना है। इसके बाद हमें रोल वाले ऑप्शन में सेल्फ यूज़र सेलेक्ट करके क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर यदि आप अपना लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर चेकबॉक्स पर क्लिक कर देना है और अपना कोई यूज़र आईडी यानी यूज़र नेम बना सकते हैं, कोई स्पेशल यूज़र नेम बना सकते हैं। मैं यहाँ पर स्पेशल यूज़र नेम बना लेता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो यूज़र आईडी है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। इसके बाद हमें ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर लॉगिन आईडी बनाने के बाद हमें रजिस्टर्ड या साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है या फिर हमें do you के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं do you के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद हमें साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें वेरीफाई वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना ओटीपी एंटर कर देना है। यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर OTP has been verified successfully होने के बाद ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर नए आयुष्मान पोर्टल में लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार का एक डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम बेनिफिशरी सर्च कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर अर्बन या रूरल सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि कुछ ही स्टेट का यहाँ पर आपको नाम देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों, यदि आपका स्टेट का नाम नहीं दिख रहा है तो आपको कुछ दिनों का वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी तक उन स्टेट का यहाँ पर डेटा अपलोड नहीं किया गया है। जिनका अपलोड हो गया है मैं उनमें से आपको उत्तर प्रदेश का दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमें अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर हमें अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद हमें अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद हमें अपना विलेज सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर अपना विलेज सेलेक्ट करेंगे उसके बाद यह सर्च करने लग जाएगा। इसके बाद हमारे सामने एक सीट शो हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सारे आयुष्मान कार्ड यहाँ पर बने हुए हैं। यहाँ पर कार्ड स्टेटस में जिनका आपको कंप्लीट दिख रहा है उन सभी का आयुष्मान कार्ड बना हुआ है और जिनका यहाँ पर कार्ड नॉट मेड दिख रहा है उनका यहाँ पर आयुष्मान कार्ड नहीं बना है। यदि आपको किसी का बनाना है तो यहाँ पर आप उनका नाम सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ जिनका कार्ड नहीं बना है। यहाँ पर हमें व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने उस व्यक्ति की सारी डिटेल्स आ जाएंगी। हमें उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि enter your ration card यहाँ पर हमें राशन कार्ड की डिटेल्स एंटर कर देना है।
number,
दोस्तों यहाँ पर यदि आपको किसी का आयुष्मान कार्ड बनाना है तो उसका यहाँ पर राशन कार्ड का नंबर डिटेल्स डाल देना है और गेट डिटेल्स पर क्लिक करके जो भी फैमिली मेम्बर का आपको बनाना है उसको सिलेक्ट करके और उसका सारा डिटेल्स फिल करके ई के वाई सी डिटेल्स करके और रिव्यू देख के और उसके बाद आपको अप्रूवल के लिए भेज देना है।
दोस्तों यहाँ पर मैं एक नया video बनाऊंगा जिसमें आपको राशन कार्ड नंबर एंटर करने के बाद का पूरा प्रोसेस यहाँ पर मैं आपको एक नए video में दिखा दूंगा और कैसे आप आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। दोस्तों इस video से संबंधित आपका कोई भी सवाल या क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.